दोस्तों, झारखंड में देखिए दो न्यूज आए हैं कल और बहुत बड़े न्यूज हैं। पहला तो है आपका jssc परीक्षा को लेकर और दूसरा है पारा टीचर को लेकर। आइए जानते हैं, jssc परीक्षा को लेकर न्यूज़ हमने दे दिया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और अब बात करने वाले हैं पारा टीचर के बारे में। देखिए jharkhand high court यानी कि झारखंड उच्च न्यायालय जो कि रांची में स्थित है, कल सूचना दिया है शुक्रवार को कि दो महत्वपूर्ण फैसले सुनाए हैं। पहला फैसला झारखंड राज्य सरकार की नियुक्ति नियमावली को लेकर था, ठीक है, और दूसरा पारा शिक्षक की सेवा नियमित करने और उन्हें समायोजित करने को लेकर था। रमेश हांसदा की याचिका पर सुनवाई करते हुए अदालत ने राज्य सरकार की नियुक्ति नियमावली को असंवैधानिक और असमानता के कानून के विपरीत बताते हुए रद्द किया है। फिर बोला गया है कि इसके साथ ही अदालत ने बारह हज़ार टेट पास, बारह हज़ार टेट पास, अभी पूरा न्यूज़ पढ़ेंगे, ठीक है, हिंदुस्तान में आया था, बारह हज़ार टेट पास पारा शिक्षकों की उस याचिका को खारिज कर दी जिसने उनकी समायोजित करने की मांग की गई थी। बारह हज़ार टेट पास पारा शिक्षक की सेवा समायोजित नहीं होगी, ये बोल दिया है। अब आइए पढ़ते हैं पूरा न्यूज़ जो कि आपके पेपर में आया है। देखिए सत्रह तारीख को न्यूज़ आया है। रांची विशेष संवाददाता, राज्य सरकार की 2021 की नियुक्ति नियमावली को लेकर jharkhand high court ने असंवैधानिक, असंवैधानिक, ठीक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल वहाँ पे घोषित कर दिया है, करार देते हुए रद्द कर दिया गया है। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद जी की अदालत ने शुक्रवार को फैसला सुनाते हुए इस नीति को संविधान की मूल भावना और समानता के अधिकार के खिलाफ बताया है। अदालत ने इस नीति के तहत हुई नियुक्ति और नियुक्ति के लिए जारी विज्ञापन को भी रद्द कर दिया है। ठीक है, जो नियुक्ति हो गई उसको भी रद्द कर दिया है और जो जारी की गई नोटिस एग्जाम वगैरह के डेट उसको भी रद्द कर दिया गया है। मैंने पूरे डिटेल में एक्सप्लेन किया है पिछले वीडियो में। आगे बढ़ते हैं तो बोला गया है कि अदालत ने झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग यानी कि jssc को इस नीति के तहत निकाले गए नियुक्ति के सभी विज्ञापन को रद्द करते हुए कुछ, अ, करते हुए नया विज्ञापन निकालने का निर्देश दिया है। फिर बोला गया है कि न-, नव नियुक्ति नियमावली और इस नीति के तहत jssc की ओर से नियुक्ति के लिए निकाले गए विज्ञापन को रमेश हांसदा और अन्य ने चुनौती दी थी। इस पर अदालत ने सात सितंबर को सुनवाई पूरी करके, करने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। फिर बोला गया कि शुक्रवार को अदालत ने प्रार्थियों की दलीलों को स्वीकार करते हुए नियुक्ति नियमावली रद्द कर दी। ठीक है, दो मिनट और पढ़ लीजिए, आपके होश उड़ जाएंगे। अभी इस तरह के न्यूज आते हैं झारखंड में।
अदालत ने अपने आदेश में कहा कि सरकार की नीति में झारखंड के संस्था से ही दसवीं और बारहवीं की पढ़ाई पूरी करने की बाध्यता सिर्फ सामान्य श्रेणी के लोगों के लिए लगाई गई थी। सरकार का यह निर्णय संवैधानिक अनुच्छेद, जो संविधान का अनुच्छेद चौदह है, आर्टिकल फोर्टीन और सिक्सटीन का उल्लंघन है, ऐसा बोला गया है, जो भेदभाव की अवधारणा नहीं रखता है। फिर बोला गया है कि सरकार ने क्षेत्रीय भाषा यानी कि रीजनल लैंग्वेज से हिंदी और अंग्रेजी को हटा दिया और उर्दू, ओडिया और दूसरी भाषाओं को शामिल किया, लेकिन इसका कोई आधार नहीं बताया गया। भाषा के पेपर में क्षेत्रीय भाषाओं को शामिल करने से उन्हें कोई आपत्ति नहीं है। राज्य के अधिकांश लोग द्वारा बोली जाने वाली हिंदी और अंग्रेजी को भाषा पेपर दो से बाहर कर दिया गया, जो कि गलत है और बिल्कुल गलत है। बहुत से लोग इसमें शामिल नहीं हो पाए थे। फिर बोला गया है कि नियोजित नीति, नियोजन नीति लागू करने से पहले सरकार की ओर से कोई स्टडी नहीं की गई और न ही इसका कोई ठोस आधार है। इस तरह की असंवैधानिक शर्त के आधार पर राज्य में नियुक्ति नहीं की जा सकती। सरकार की दलील संस्कृति रीति रिवाज आधारित है नीति। ठीक है, सरकार की ओर से दलील देते हुए कहा गया था कि नियुक्ति नियमावली में संशोधन क्षेत्रीय भाषा के आधार पर किया गया है ताकि यहाँ के रीति रिवाज और संस्कृति के बारे में जानकारी दी जा सके। फिर बोला गया है कि जानकारी दी जा सके। राज्य सरकार को नियुक्ति के लिए ऐसी नीति बनाने का अधिकार है जिसमें प्रार्थी अथवा अन्य की आपत्ति पर अदालत फैसला नहीं ले सकती है। याचिका के आधार पर सरकार के निर्णय में हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता। कई राज्यों ने इस तरह की नीति बनाई है। राज्य के लोगों के विकास और रोजगार देने के लिए ही सरकार ने इस तरह की नीति बनाई है और नीतिगत मामलों में अदालत को हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, ये बोला गया है। ठीक है, अब ये दलील दी है, अब सुनिए क्या बोला गया है। बोला गया है फिर सरकार के निर्देश के आलोक में विज्ञापन जारी किया गया। jssc, jssc की ओर से पक्ष रखते हुए अधिसंवक्ता संजय जी बोले हैं, संजय पिपरवाल ने कहा था कि सरकार के निर्देश के आलोक में उसने विज्ञापन जारी किया है। सरकार ने जो शर्तें तय की हैं उसी के आधार पर विज्ञापन जारी कर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई है। jssc ने अपने तरफ से किसी प्रकार का बदलाव नहीं किया है, लेकिन कोर्ट ने साफ मना कर दिया है। फिर बोला गया है कि क्या था याचिका, क्या था याचिका में। देखिए, रमेश हांसदा और अन्य ने याचिका दायरा कर कहा था कि सरकार की ओर नियोजन नीति के तहत jssc में जिन शर्तों के साथ विज्ञापन निकाला है उसमें वह शामिल नहीं हो पा रहे हैं। jssc ने जो शर्त लगाई है वह असंवैधानिक है। राज्य के कई मूलवासी ऐसे हैं जो राज्य के बाहर रहते हैं, उनके बच्चे राज्य के बाहर से दसवीं और बारहवीं परीक्षा पास की है। इस नीति से मूलवासी होने के बाद भी उन्हें पहचान प्रक्रिया से बाहर करना गलत है, यह संविधान की भावना के खिलाफ है। फिर बोला गया है कि राज्य के इकसठ राज्य के इकसठ प्रतिशत लोग हिंदी बोलते हैं। हिंदी में ऐसे में हिंदी को क्षेत्रीय भाषा की सूची से अलग करना, उसे क्वालिफाइंग बनाना गलत है। क्वालिफाइंग पेपर के अंक को जोड़ भी नहीं जा सकता, जबकि उर्दू और अन्य भाषाओं के अंक जोड़े जा रहा है, जो गलत है। फिर बोला गया है कि रांची विशेष संवाददाता की ओर से झारखंड के करीब 12,000 टेट पास पारा शिक्षक को हाईकोर्ट से बड़ा झटका हुआ। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद के अदालत ने पारा शिक्षक की सेवा सहायता शिक्षकों के पद पर समायोजित करने के लिए दायर दायरा याचिका शुक्रवार को खारिज कर दी। इस पर सुनवाई पूरी तरह के पूरी करने के बाद 30 नवंबर को अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रखा था। बस अंतिम है, थोड़ा सा पहुंच आया। फिर बोला गया है कि टेट पास शिक्षकों ने याचिका दायर कर कहा था कि वे अस्थायी शिक्षक होने की सभी अर्हता पूरी करते हैं। फिर बोला कि सभी पंद्रह वर्ष से स्कूलों में पढ़ा रहे हैं, ये चीज़ उन्होंने बोली थी। फिर बोला गया है कि वह सभी सहायक शिक्षक के समान काम कर रहे हैं और उनके समकक्ष योग्यता रखते हैं। ऐसे में उन्हें समान काम के बदले समान वेतन का लाभ देकर सेवा नियमित कर देनी चाहिए। सरकार सहायक शिक्षकों यानी कि पारा शिक्षकों को वेतन दे रही है, जबकि पारा शिक्षकों को मानदेय मिल रहा है वह भी काफ़ी कम है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल कम है दोस्त। अगर मैं भी होता तो मैं भी इतना कम में अपना परिवार वगैरह नहीं चला पाता, बहुत कम है। ठीक है, फिर बोला गया है तो इस साइड पूरा नोटिस पढ़ लेते हैं। नीति के आलोक में हुई सभी नियुक्ति भी रद्द की गई है। jssc के सभी आलोक विज्ञापन की भी कोर्ट ने किया है रद्द, नीति संवैधानिक। और यहाँ पे और एक चीज़ दी गई कि नीति के तहत 432 पदों पर हो चुकी है नियुक्ति। अब देखिए जो नियुक्ति हो गया उसके लिए क्या है। हाईकोर्ट द्वारा राज्य के नई नियुक्ति नियमावली को रद्द किए जाने के बाद झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी कि jssc की ओर से जारी एक दर्जन से अधिक नियुक्ति प्रक्रिया में पेच फंस गया है, यानी कि 12 से ज़्यादा नियुक्तियों में पेच फंस गया है। इस नीति के तहत आयोग चार परीक्षा भी ले चुका है। इसमें झारखंड डिप्लोमा स्तर था पहला, दूसरा था प्रयोगशाला जो कि लैब टेक्नीशियन का परीक्षा था वो भी ले चुका है, और आदि आदि। इतना ही नहीं, 432 पदों पर नियुक्ति भी हो चुकी है, जिसमें रिम्स में ग्रेड ए के नर्स 370 पद और वैज्ञानिक सहायक के बासठ पद भी शामिल है। इन सभी पे पेच लग चुका है दोस्त। जी हाँ, फिर बोला गया है कि सरकार की ओर से क्या कहा गया था, ये जानते हैं। इस मामले में सरकार की ओर से बताया गया था कि पारा शिक्षक की सेवा को नियमित और अन्य सुविधाएं देने के लिए झारखंड शिक्षा परियोजना ने एक कमेटी बनाई है। कमेटी के अनुशंसा पर पारा शिक्षकों को सुविधा दी जा रही है। सहायक शिक्षकों की नियुक्ति में पचास फीसदी आरक्षण का लाभ भी दिया जा रहा है। इसके अलावा सॉरी इसके आलोक में कई पारा शिक्षकों की सेवा नियमित हो गई है। ऐसे में बिना परीक्षा में शामिल शिक्षकों की सेवा नियमित की नहीं की जा सकती। पारा शिक्षकों के मानदेय में बढ़ोतरी की गई है। अलग अलग श्रेणी के शिक्षकों का मानदेय बढ़ाया गया है। जो पारा शिक्षक टेट पास किए गए हैं, उनका मानदेय भी निर्धारित किया गया है। ऐसे में सिर्फ टेट पास की शर्त पर सेवा नियमित नहीं की जा सकती, ये कोर्ट का आदेश है। फिर बोला गया स्नातकोत्तर यानी कि पीजी प्रशिक्षित, जो पीजी प्रशिक्षित है, स्नातकोत्तर प्रशिक्षक शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा स्थगित, ये भी रोक लगा दी गई है। रांची jssc ने स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 स्थगित कर दी कर दी गई है, ठीक है। और आयोग के परीक्षा नियंत्रक यानी कि एग्जाम कंट्रोलर की ओर से जारी एक आवश्यक सूचना में बताया गया है कि इसकी लिखित परीक्षा 20 दिसंबर से 8 जनवरी तक होनी थी। परीक्षा को अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दिया गया है, लेकिन समझा जा रहा है कि आयोग ने यह निर्णय हाईकोर्ट के ताज़ा फैसले के आलोक में लिया है। जी हाँ दोस्त, वही उसी को ध्यान में रखते हुए लिया है। तो ये थी पूरी न्यूज, ठीक है। I hope कि आपको अब सब कुछ क्लियर हो गया होगा कि क्या करना है। आप लोग तो टेंशन में पड़ गए होंगे जितने भी पारा शिक्षक हैं। तो चलिए जो भी है मैं इसी तरह से आपको न्यूज़ देता रहूँगा। बाकी जो jssc के बच्चे हैं, प्लीज़ आप लोग प्राइवेट काम ज्वाइन कर लीजिए या फिर कोई बिजनेस शुरू कर दीजिए, नहीं तो इसी तरह से आप लोग का लाइफ जो है चौपट हो जाएगा। झारखंड में कभी भी सरकारी नौकरी के भरोसे मत जाइएगा दोस्त। Thank you, all the best. और क्या ही बोलना आज।